ये उतर तो लग जाए चार घंटा।
इतनी इतनी गरम हाल पे बजा दी।
नहीं मैं नहीं पिए इतनी गरम गरम चाय। मेरा ठंडी गर्म।
Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे घर कौन आया है। ये जो है ना मौसी जी हैं, इनकी मम्मी की छोटी बहन। मम्मी जो है ना तीन बहनें हैं और मम्मी सेकंड नंबर की हैं। ये सबसे छोटी वाली मौसी जी हैं, मेरी मौसी सासू माँ। सो पहली बार आज ये हमारे घर आई हैं, तो आप लोगों को मैं इनसे मिलवा रही हूँ। साथ में ये हैं भैया, इन्हीं के बेटे हैं ये, और मम्मी भी आई हैं साथ में, भैया भी आए हैं साथ में। तो सभी लोग चाय पी रहे हैं। बाकी नमकीन बिस्किट वगैरह मैंने रख दिया था। तो मौसी जी को बहुत ज़्यादा जल्दी थी जाने की, इसीलिए वो जो है ना प्लेट में इस तरह से चाय पी रही थी। बोल रही थी कि ऐसे तो चाय काफ़ी गर्म है, टाइम लगेगा पीने में। तो मैंने बोला मौसी जी चाय गर्म ही होती है। तो उनको ना मामा जी के घर जाना था इसीलिए, और अभी टाइम हो रहा होगा मॉर्निंग के साढ़े दस के करीब हो रहे होंगे। तो फिर जो है ना आधे घंटे ये लोग रुके थे, उसके बाद चले गए थे, क्योंकि मौसी जी को बहुत ज़्यादा जल्दी थी जाने की। उन लोगों को ना झांसी निकलना था दो बजे के करीब, क्योंकि वो झांसी में ही रहती हैं। और मैंने काफ़ी बोला था कि मैं जो है ना कुछ खाने के लिए बना देती हूँ, लेकिन मौसी जी मना कर रही थी। एक्चुअली ये लोग जो है ना पहले घर पर गए थे, तो वहाँ पर पराठे वगैरह इन्होंने खा लिए थे, तो बोल रही थी कुछ खाने का मन नहीं है। मैंने तो काफ़ी बोला था, लेकिन नहीं, उनको जाने की काफ़ी ज़्यादा जल्दी थी। तो बोल रही थी अब अगली बार आएंगे ना तब खा लेंगे। तो बस यहाँ पर चाय पीने का ही वेट कर रही थी। और आप देख सकते हैं मम्मी का फेस और मौसी जी का फेस मिलता है, क्योंकि दोनों ही सिस्टर है ना, तो इनका काफ़ी फेस मैच करता है एक दूसरे से। यहाँ पर सभी लोग जा चुके हैं नीचे। मम्मी जो है ना बाय बोल रही थी, यहीं से मैंने जो क्लिप है ना वो शूट कर ली ऊपर से ही। और काफ़ी अच्छा लगा, मौसी जी पहली बार हमारे घर आई हैं। आप लोगों को मौसी जी से मिलकर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने सोचा कि आई हैं तो आप लोगों को भी मिलवा देती हूँ कि मौसी जी कैसी हैं। बस ये है कि वो ज़्यादा टाइम तो नहीं रुकी थी, थोड़ी देर ही वो रुकी थी। और अभी ना टाइम हो चुका है दोपहर का, हम लोग आए हुए हैं मार्केट। यहाँ पर इन्होंने ली है ये छोले चाट, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ खा लीजिए, जिस जिसको भी पसंद है। अभी टाइम मैं आप लोगों को बताऊं तो तीन या साढ़े तीन बज रहे होंगे। हम लोग आए हुए हैं किसी काम से, तो बस रास्ते में ना ये हमें चाट की शॉप भी दिख गई। यहाँ की चाट बहुत ज़्यादा फेमस है। हम लोग जाने वाले हैं रिलायंस स्मार्ट, तो रास्ते में ही ये पड़ती है। तो इन्होंने बोला कि चलो खाते हैं, क्योंकि बहुत टाइम से अब तो बाहर कुछ खाते नहीं हैं और इनको ना बहुत ज़्यादा पसंद है ये छोले चाट यहाँ की, बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत भीड़ लगती है इनके यहाँ की। मैंने आप लोगों को दिखाई नहीं है शॉप, वरना आप लोग देखते काफ़ी लोग आते हैं खाने के लिए। तो आज काफ़ी महीनों बाद हम लोग ये खा रहे हैं और सच में बहुत टेस्टी थी खाने में। और बस अब जो है ना हम लोग जाएंगे रिलायंस मार्ट, क्योंकि हमें कुछ ग्रॉसरी का सामान भी लेना है।
हो गए ना दस हो गए दस ग्यारह हो गए। काम करूँ।
नहीं है पीछे वाला
ये यहाँ से खुला है बस।
सेम है डेट।
डेट सेम है बारह बारह।
तो ये आज का है। साबूदाने ले गए थे, रखे हैं साबूदाने रखे, अभी चावल भी रखे, दाल है, तुअर की दाल है। हम लोग आ चुके हैं रिलायंस मार्ट और यहाँ से कर रहे हैं ग्रॉसरी की शॉपिंग। तो बहुत ज़्यादा भी शॉपिंग हमें नहीं करनी थी। मैं इनको यही बता रही थी कि क्या-क्या सामान रखा हुआ है, स्टॉक में ज़्यादा ले जाते हैं ना, तो जो सामान रखा हुआ था वो नहीं लेना था। यहाँ पर जो है ना ये चीनी वगैरह ले रहे हैं। हमारी सारी शॉपिंग हो चुकी है और बस यहाँ पर हम जो है ना बिलिंग करवा रहे हैं। वैसे हम स्पेशली शॉपिंग के लिए नहीं आए थे, हम लोग यहाँ किसी काम से आए थे पास में ही। तो ये था कि यहाँ तक आए हैं तो चलो सामान भी ले लेते हैं, क्योंकि लेना भी था, काफ़ी कुछ चीज़ें जो है ना वो ख़त्म हो गई थी। और ये तो हर महीने का काम है, ग्रॉसरी तो आती है, कभी कम आती है किसी मंथ में, किसी मंथ में ज़्यादा आती है। तो बस ऐसे ही था। अभी तो सिर्फ मैंने जो भी ज़रूरत का सामान था ना वही लिया था, बहुत ज़्यादा शॉपिंग नहीं की थी। आप लोगों को मैं घर पर जाकर दिखाऊंगी कि हमने क्या-क्या लिया है।
और हम लोग आ चुके थे घर वापस। मैंने जो है ना फिर ब्लॉग को कंटिन्यू नहीं किया। अभी टाइम हो रहा है नाइट का, यहाँ पर मैं बना रही हूँ डिनर, तो मैं बनाने वाली हूँ बैंगन का भरता। ये बड़े साइज़ का बैंगन है, इसी को मैं यहाँ पर भून रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने जो है ना चार पांच जगह इस तरह से कट लगाए हैं और लहसुन की कलियों को छील कर अंदर रख दिया है। इससे जो है ना वो अच्छे से भुन जाएंगी और काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर बस इसको जो है ना मैं अच्छे से पलट पलट कर सेक लूँगी। गैस की फ्लेम मैंने बहुत ज़्यादा हाई नहीं की है क्योंकि बड़े साइज़ का बैंगन है ना तो अंदर से भी अच्छे से भुन जाए। और साथ ही में मैं बनाने वाली हूँ दाल, तो यहाँ पर खड़ी मसूर की दाल ली है। ये जो है ना हम लोग गांव से लेकर आए थे, इसीलिए इसका साइज़ छोटा है। अच्छे से इसको मैंने वॉश कर लिया है। कुकर में अब डाल दिया है पानी और साथ ही मैं इसमें मैं डाल दूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्दी पाउडर डाल दूँगी और बस कुकर को बंद करके जो है ना दाल को बॉयल होने के लिए रख दूँगी। तो बैंगन भी भुनता रहेगा तब तक जो है ना दाल भी अच्छे से बॉयल हो जाएगी। यहाँ पर मैंने गैस को भी ऑन कर दिया है और बस बैंगन को भी अच्छे से पलट कर भून लूँगी। बैंगन भुन गया था, उसको मैंने अच्छे से छील लिया था और अच्छे से जो है ना उसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। अब मैं यहाँ पर बैंगन के भरते में तड़का लगा रही हूँ, तो उसी के लिए कढ़ाई में ऑयल डाला है। ये मस्टर्ड ऑयल है। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाल दिए दो से तीन कुटी हुई लहसुन की कलियाँ और वो थोड़ा सा फ्राई हो गई। उसके बाद यहाँ पर मैंने हरी मिर्च और प्याज को भी डाल दिया। इसको थोड़ा सा भून लूँगी। मैंने दाल के लिए और भरते के लिए जो है ना साथ में ही चॉपिंग कर ली है प्याज, टमाटर, हरी मिर्च की। हरी मिर्च और प्याज अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसमें मैं डाल दूँगी कटा हुआ टमाटर। अच्छे से इसको चला लूँगी। साथ ही मैं इसमें मैं सूखे मसाले ऐड कर दूँगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हरी मिर्च भी डाली है ना तो लाल मिर्च पाउडर उस हिसाब से मैं कम ही डालूँगी। और बस थोड़ा सा पानी डाल दूँगी, मसाले को अच्छे से भून लूँगी। साथ ही मैं डाल दूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। बहुत से लोग जो है ना इस तरह से फ्राई करके नहीं बनाते हैं, सिंपल ही बना लेते हैं। तो सबका अपना अपना तरीका होता है, जिसको जैसे पसंद आता है। तो हमें ना ऐसे ही अच्छा लगता है, बिना तड़के वाला जो है ना नहीं इतना अच्छा लगता है। यहाँ पर बस मैंने पानी भी डाल दिया है और आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है, ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो गया है। तो जो बैंगन को मैंने कट करके रखा था ना उसी को ऐड कर दिया है और अच्छे से इसको मैं चला लूँगी। थोड़ी देर के लिए मैं इसको अच्छे से भून लूँगी तो बस भरता बनकर तैयार हो जाएगा। अभी मैंने जो है ना भरते की कढ़ाई को दूसरी गैस पर ट्रांसफ़र कर दिया है स्लो फ्लेम पर।
और यहाँ पर मैं जो है साथ ही साथ लगा रही हूँ दाल में तड़का। उसी के लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाल दिया लहसुन और जीरा। वो फ्राई हो गया। उसके बाद मैंने इसमें कटी हुई प्याज, हरी मिर्च को डालकर अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने डाल दिया कटा हुआ टमाटर। तो जैसे कि दाल में हमेशा तड़का लगाती हूँ, वैसे ही मैं लगा रही हूँ। अब यहाँ पर मैं सूखे मसाले डाल दूँगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मसाले को भून लेना है। मसाला भुन जाएगा तो बस इसमें मैं दाल ऐड कर दूँगी। भरता बनकर तैयार हो चुका है तो उसमें मैंने डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया, अच्छे से मिक्स कर दूँगी और गैस को ऑफ़ कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं डाल दूँगी बॉईल की हुई दाल, अच्छे से मिक्स कर लेना है और बस थोड़ा सा इसको बॉयल होने दूँगी, दाल बनकर तैयार हो जाएगी। यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया कटा हुआ हरा धनिया, गैस को ऑफ़ कर दिया है और बहुत टेस्टी दाल बनी थी क्योंकि ये गाँव की थी ना तो और ज़्यादा टेस्टी लग रही थी खाने में। और वैसे भी ये दाल अच्छी लगती है, खड़ी मसूर की दाल, और इसके साथ राइस खाओ तो बात ही क्या है, मुझे तो दाल राइस वैसे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैंने जो है ना आप देख सकते हैं साथ ही साथ कुकर में राइस को भी बनने के लिए रख दिया है, आटा भी मैंने लगा लिया था। तो बस यहाँ पर मैं चपाती भी सेक लूँगी और राइस भी बन जाएँगे ना तो हम लोग खाना भी खा लेंगे। और आप लोगों से मैं ये बोलना चाहूँगी, अगर आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मैं बार बार बोलती हूँ लेकिन आप लाइक करना भूल जाते हो। साथ ही साथ जो भी चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता है, ये बिल्कुल फ्री है। ये भी मैं आप लोगों से बोलती हूँ क्योंकि आप लोग लाइक भी कम करते हो और सब्सक्राइब भी नहीं करते हो। सो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग इतनी मेहनत करते हैं, आप लोगों के लिए ब्लॉग बनाते हैं। आपको देखने में लगता है कि बस ये जो है ना दस बारह मिनट की वीडियो है, लेकिन इस दस बारह मिनट की वीडियो में हमारी काफ़ी मेहनत छुपी हुई होती है, हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है इस वीडियो के लिए। चपाती बनकर तैयार हो चुकी हैं और बस यहाँ पर मैंने लगा ली है हमारे लिए प्लेट। सो आप लोग भी आ जाइए, हमारे साथ डिनर कर लीजिए। और वही खाना है सिंपल जो मैंने बनाया है, खड़ी मसूर की दाल है, बैंगन का भरता है, सैलेड में मूली रखी हुई थी तो उसी को कट कर लिया है, राइस है, गर्मा गर्म चपाती है, पापड़ है, आम का अचार है।
तो चलिए बस अब हम लोग खा लेते हैं खाना और इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।